डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाली हूँ, वह है सीयूईटी का जो 2025 का history का syllabus है वह क्या है, कौन-कौन से चैप्टर जो है एनटीए द्वारा आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। देखो, आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हो, हर बच्चा जो स्कूल में एनसीईआरटी पढ़ रहा है उसमें कुछ चैप्टर डिलीट कर दिए गए हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो सीयूईटी एग्जाम ले रहे हैं उसमें आपके कुछ और चैप्टर भी आपको पढ़ने होंगे। वह चैप्टर कौन से होंगे उस पर मैं आपको चर्चा करने वाली हूँ, अच्छे से बताने वाली हूँ। और इसी के साथ साथ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक वह है स्ट्रेटजी, कैसे मैनेज करो कि स्कूलिंग के साथ साथ ही आप सीयूईटी का एग्जाम जो है उसकी भी अच्छी प्रिपरेशन कर सको और मनपसंद यूनिवर्सिटी में जाने का जो सपना है उसे भी सच कर सके। तो आइए बात करते हैं हम complete syllabus और प्रिपरेशन की जो रणनीति है उस पर। सबसे पहले एक बहुत ही सुंदर कोटेशन के साथ हम इस वीडियो को शुरू करेंगे। आज रास्ता बना लिया है तो कल मंजिल भी मिल जाएगी, हौसलों से भरी ये कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी। देखो, कोशिश तो आपको करनी पड़ेगी और अच्छे से ट्रैक जो है उसको चूज करना पड़ेगा, फिर आप आराम से स्मूथली उस पर चलते रहो तो वह दिन दूर नहीं जब आपकी मंजिल आपके हाथों में होगी। तो चलो शुरू करते हैं हम सबसे पहले कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक। देखो, सबसे जरूरी क्या है, आप जो एग्जाम सीयूईटी का दे रहे हो उसके लिए अभी से आपको पढ़ना है और स्कूल भी जाना है आपको, उसका होमवर्क भी करना है, अदर एक्टिविटीज भी होती रहती है। तो सबसे अहम टॉपिक रहता है टाइम मैनेज करना। आप अभी से, आज से इस वीडियो को देखकर अभी से टाइम मैनेज करना सीखो। बच्चे बैठते हैं, मोबाइल चलाते हैं, कोई वीडियो देख रहे हैं, रील देखते जा रहे हैं, स्क्रॉल कर रहे हैं, करते ही जा रहे हैं, समय निकल गया, पता ही नहीं चला। आज का जो हमें पढ़ना है वो आज ही पढ़ लो। आपको टाइम मैनेज करना सीखना पड़ेगा, नहीं तो आप जो ये बहुत बड़ा सपना रखते हो वह पूरा नहीं हो पाएगा। तो टाइम मैनेजमेंट करिए। फिर लास्ट ईयर के जो पेपर है सीयूईटी के, उन्हें एनालिसिस जरूर करिए, चाहे कोई भी एग्जाम जीवन में कभी भी दो। अगर आप लास्ट ईयर के पेपर्स देख लेते हो, चाहे ट्वेल्थ का एग्जाम है या कॉम्पिटिशन एग्जाम है, तो आपको एक बहुत अच्छे से आइडिया हो जाता है कि अच्छा कौन सा लेवल रहेगा, किस तरीके के क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आप सीयूईटी के प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स जो हैं उनको जरूर सॉल्व करो। वह कहाँ मिलेंगे? वह उत्कर्ष के ऐप में मिलेंगे आपको। हम बहुत सारे बिफोर लास्ट ईयर, उसके पहले पूछे गए बहुत सारे क्वेश्चंस जो है उसको डिस्कस करवाते हैं। अब बात करते हैं syllabus की, तो वह मैं अभी आपको बताने वाली हूँ और किस तरीके के क्वेश्चन पूछते हैं उस पर भी मैं इस वीडियो में चर्चा करने वाली हूँ और साथ ही 2025 की बहुत ही सुंदर रणनीति भी आपको देने वाली हूँ। चले syllabus की बात करें तो पहला जो चैप्टर आपका history का रहने वाला है वह है हड़प्पा सभ्यता, ईंटें, मनके तथा अस्थियां।
अब ये सिलेबस कहाँ मिलेगा, तो जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें हमारे हिस्ट्री सब्जेक्ट का कोड है 314, वहां पर आपको ये सिलेबस मिल जाएगा, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। सेकंड चैप्टर आरंभिक राज्य और अर्थव्यवस्थाएं, जो आपने पहले ही ट्वेल्थ में पढ़ रखा है, तो कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है। आरंभिक समाज, बंधुत्व, जाति, वर्ग, सांस्कृतिक विकास, यात्रियों के नजरिए बहुत ही सुंदर चैप्टर है और बहुत ही आसानी से इसका बेनिफिट आप ले सकते हैं अपने सीयूईटी एग्जाम में, क्योंकि ट्वेल्थ में आप ये पढ़ ही रहे हो। आगे बात करते हैं भक्ति सूफी वाला चैप्टर, साम्राज्य की राजधानी विजयनगर, बहुत सुंदर चैप्टर, किसान, जमींदार और राज्य, यह भी बहुत ही बढ़िया चैप्टर है। अब बात करते हैं शासक और इतिवृत्त। देखो यह चैप्टर जो है यह आपने नहीं पढ़ा है, यह ट्वेल्थ में एनसीईआरटी से डिलीट हो चुका है। जो जो बच्चे एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं वहां पर यह चैप्टर नहीं मिलेगा, तो यह चैप्टर आपको एडिशनल सीयूईटी एग्जाम के लिए पढ़ना मस्ट है। इसको आपको अच्छे से पढ़ना होगा, अच्छे से समझना होगा, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे आपके सीयूईटी एग्जाम में, यह जरूर ध्यान रखना। इसी तरीके से बात करते हैं उपनिवेशवाद और देहात, विद्रोही और राज, बहुत सुंदर चैप्टर है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। उपनिवेशवाद और शहर, यह चैप्टर भी आपके जो सी एनसीईआरटी है उसमें नहीं मिलेगा, एनसीईआरटी में डिलीट किया हुआ है, लेकिन इसमें से क्वेश्चन आपके एनटीए डाल रहा है, यानी सीयूईटी में इसमें से क्वेश्चन आएंगे, आपको इसको पढ़ना पड़ेगा। आगे बात करते हैं गांधी जी, तो आपको हमेशा से ही पढ़ते आए और पढ़ना ही है, उनके सारे आंदोलन पे बहुत सारे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। विभाजन वाला चैप्टर आपके एनसीईआरटी से डिलीट है, लेकिन आपको यह सीयूईटी के लिए पढ़ना पड़ेगा। तो देखो यह ध्यान रखना है, जो चैप्टर मैंने आपको बताए हैं वह आपको एडिशनल पढ़ने होंगे, तभी आप अपना जो है सपना पूरा कर सकोगे। संविधान वाला चैप्टर लास्ट चैप्टर है। अब कुछ एनालिसिस है जो लास्ट ईयर के, बिफोर लास्ट ईयर के, 2023 के, 24 के पेपर हमारे पास आए हैं, जो बच्चों ने एग्जाम दिए हैं, उसके द्वारा थोड़ा सा एक मेरा आइडिया है, यह कोई नियम नहीं है, यह ध्यान रखना, जो यह मैं बता रही हूँ यह फिक्स कोई रूल नहीं है कि आंटी ने दिया है और मैडम ने बताया, ऐसा नहीं है। यह तो एक एनालिसिस है जो मेरे द्वारा किया गया है कि जो फर्स्ट चैप्टर उसमें से 2022 में 3 आए थे, 23 में 5 आए थे, 24 में 4, तो 3 4 5 करीबन क्वेश्चन इसमें से आ रहे हैं। ठीक इसी प्रकार से सेकंड चैप्टर में लगभग 3, थर्ड चैप्टर में 3, फोर्थ चैप्टर में 2, फिफ्थ चैप्टर में आपके 2, सिक्स्थ चैप्टर में 3 क्वेश्चन पूछे गए। विजयनगर वाले में से 3 क्वेश्चन आपके जो है अभी 2024 में रिसेंटली पूछे गए, 2023 में 5 पूछ लिए थे। किसान, जमींदार और राज्य वाले चैप्टर में से सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा गया। अब बात करते हैं शासक और इतिवृत्त, इसमें से 5 क्वेश्चन पूछे गए अभी, पहले 3 और उससे पहले 5 पूछे गए थे। अगर हम डिलीटेड चैप्टर की बात करें तो देखो ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे गए, ये आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। ज्यादा डिलीटेड वाले चैप्टर में से बहुत डेप्थ में जाकर क्वेश्चन नहीं आए। हाँ, अठारह सौ सत्तावन वाला चैप्टर आप अच्छे से पढ़ते हो, 5 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन, गांधी जी वाले में से 6 क्वेश्चन, इससे थोड़ा सा आइडिया होता है। देखो विभाजन का चैप्टर डिलीट है ना आपके, तो उसमें तीनों साल एक क्वेश्चन ही पूछा गया, यानी ज्यादा क्वेश्चन उसमें से नहीं पूछे गए। तो घबराने की आवश्यकता नहीं, थोड़ा सा बेसिक नॉलेज भी आप उन चैप्टर्स का ले लोगे ना, तब भी आप जो है चालीस नंबर, चालीस क्वेश्चन जो है वह कर सकोगे। देखो मैं आपको बताने वाली हूँ कितने क्वेश्चन आते हैं आपके और किस प्रकार से आपको करना है, मार्किंग स्कीम क्या है। टोटल आपको 45 मिनट का टाइम मिलता है और क्वेश्चन होते हैं 50, लेकिन 50 में से 40 ही करने हैं बच्चों, 50 में से 40 क्वेश्चन ही करने हैं। क्या मैडम 40 क्वेश्चन 45 मिनट में हो जाएंगे? अरे उससे भी पहले हो जाएंगे। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है, चैप्टर को अच्छे से आपने पढ़ा है, बार बार रिवाइज किया है, तो दिक्कत नहीं होगी। यह समय सफिशियंट है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। बहुत आसानी से आप इस समय में अपना काम कर पाओगे। अब क्वेश्चन करने कितने हैं? 40 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं। यह एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो ध्यान से सुनना है। हर राइट क्वेश्चन के आपको 5 नंबर मिलेंगे, लेकिन अगर आपने गलत किया तो 5 तो कटे, एक और कट गया, यानी 6 नंबर कट हो गए। तो यह ध्यान रखना है आपको, जो गलत है आपको नहीं आता है उसको छोड़ दो, 40 ही तो करने हैं, तो 50 के 50 क्यों टिक करने, 40 ही टिक करो। एक और गलती बहुत ज्यादा विद्यार्थी करते हैं, कर लेते हैं सारे 40 सही है जो हो जाएंगे, बाकी छूट जाएंगे। ऐसा नहीं, जो पहले आपने क्वेश्चन करे होंगे सीक्वेंस से वही चेक होंगे। पीछे के 10 राइट हैं और आगे के 10 गलत हैं, आपने 50 कर दिए कि 40 राइट होंगे और 40 नंबर मिल जाएंगे, तो ऐसा नहीं होगा। यह ध्यान रखना, शुरुआत के जो क्वेश्चन आपके 40 होंगे वह जो जो आपने अटेम्प्ट किए होंगे वह काउंट होंगे। क्लियर हो गई क्या यह बात? कौन से क्वेश्चन अटेंड करने जिस पर पूरा विश्वास हो वही अटेंड करना, 10 क्वेश्चन छोड़ सकते हो। तो मुझे नहीं लगता कि 50 क्वेश्चन आप देखोगे उसमें से 40 भी नहीं आए। अगर आपने उत्कर्ष का पढ़ाई करी है, उत्कर्ष से कोर्स लिया है, तो मुझे नहीं लगता कि आप 40 क्वेश्चन से ज्यादा ऐसा कोई क्वेश्चन होगा कि आपको नहीं आ रहा है। 40 क्वेश्चन आप बहुत आसानी से कर सकोगे, 10 से ज्यादा कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा कि जिसमें आपको नहीं आ रहा होगा, 10 भी नहीं होंगे, क्योंकि एक एक लाइन पर हम क्वेश्चन जो है बनाकर आपको करवाते हैं, तो बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी बच्चों। आप जो है 40 इंटू फाइव कर दोगे, आपका एक क्वेश्चन 5 नंबर का है तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो 200 नंबर आप लेकर आ सकते हो और लाए भी हैं। आप सीयूईटी के चैनल पर ही जाकर के बहुत सारे विद्यार्थियों के वीडियो देख सकते हो जिन्होंने उत्कर्ष से पढ़ाई करी और 200 में से 200 नंबर लाए और आज शानदार यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं। बहुत ही बढ़िया जगह उनका एडमिशन हो चुका है। चलो अब बताती हूँ क्वेश्चन कैसे आते हैं। फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं। फैक्चुअल यानी डेट वाले कोई क्वेश्चन पूछ लिए, टाइम पूछ लिया, गांधी जी का आंदोलन पूछ लिया, समय पूछ लिया। कंसेप्चुअल क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसको अच्छे से पढ़ना। ज्यादातर क्वेश्चन जो है उसका जोर जो आपका पेपर का रह रहा है वो कंसेप्चुअल क्वेश्चन पर ही रह रहा है।
आपने क्या सीखा इस चैप्टर से। देखो आपके एनसीईआरटी में बहुत सारे सोर्स दिए हुए हैं, विद्यार्थी बोर्ड एग्जाम में उसको छोड़ देते हैं, लेकिन अब तो बोर्ड में भी बहुत क्वेश्चन पूछ रहे हैं और सीयूईटी में तो सोर्स से ही क्वेश्चन ज्यादा पूछ रहे हैं। तो सोर्स में आपको कंसेप्ट जो है वह क्लियर करवाया जाता है। सारे सोर्स को बहुत ही अच्छे से पढ़ना है, बहुत सारे क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी के जो सोर्स है उसमें से मिलेंगे। अब बात करते हैं मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन आते हैं, आपको चार यहाँ पर ऑप्शन दे दिए, चार यहाँ पर दे दिए, उसको मैच करो कौन सा सही है, चूज द करेक्ट आंसर, चार ऑप्शन में से कौन सा सही है, कौन सा गलत कथन है, कौन सा सही है, करेक्ट सीक्वेंस टाइम पीरियड के हिसाब से उन घटनाओं को जमाओ। यह काल रेखा जो है, देखो यह काल रेखा में से आते हैं और काल रेखा बोर्ड में नहीं पूछी जाती ज्यादातर स्टेट के अंदर, यूपी वगैरह में तो पूछते हैं, राजस्थान में काल रेखा से क्वेश्चन नहीं आते। तो जो बच्चा सीयूईटी एग्जाम देना चाहता है, जो आप चाहते हो अगर बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ना, तो ध्यान रखना काल रेखा अभी से तैयार कर लो। काल रेखा में से क्वेश्चन सीक्वेंस बेस वाले बहुत सारे हर साल देखने को मिल रहे हैं। और केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, यानी एक पैराग्राफ दे दिया और उस पर से क्वेश्चन पूछ लिया, उस पैराग्राफ में उस क्वेश्चन का आंसर नहीं होता है। यह भी बता दूं, जो छोटी क्लास में अनसीन पैसेज आते थे वैसे नहीं आएंगे। आपको उससे यह समझ में आ जाएगा कि टॉपिक क्या है, फिर क्वेश्चन का आंसर आपका चैप्टर जो पढ़ा हुआ होगा उसमें से निकल कर आएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी आते हैं, घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप उत्कर्ष ऐप से पढ़ते हो तो ये सारी चीजें हम बहुत ही इजीली क्लियर करवा देते हैं। अब आते हैं मेन मुद्दे पर, कैसे पढ़े मैडम। अब आपने इतनी बातें तो बता दी, लेकिन हम इन सबको कवर करें कैसे? तो उसके लिए बहुत ही सुंदर रणनीति जो आज मैं लेकर आई हूं वह है, सबसे पहले जब भी चैप्टर पढ़ो उसको बहुत अच्छे से पढ़ो, तीन से चार बार चैप्टर जरूर पढ़ें। उसका जो कंसेप्ट है, क्या कह रहा क्या है चैप्टर के माध्यम से आपको, वह समझो। एक एक सोर्स, एक एक डायग्राम को देखो, उसके नीचे लिखी हुई लाइनों को पढ़ो, आप इजीली आपके कंसेप्ट जो है वो बहुत बढ़िया हो जाएंगे, टिप्स पर हो जाएगा चैप्टर। तीन से चार बार जरूर पढ़ें। यूनिट वाइज एमसीक्यू की प्रैक्टिस जरूर करें, वह कहाँ पे मिलेंगे वह हम आपको जो है जरूर देंगे। खूब सारे एमसीक्यूज हम आपको करवाएंगे। हर चैप्टर के अगर एमसीक्यूज कर लिए खूब सारे तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, उस चैप्टर पर पकड़ मजबूत हो जाएगी। अब बात करते हैं टेस्ट। सबसे इंपॉर्टेंट होता है टेस्ट देना। मुझे लगता है मैंने सब पढ़ लिया, लेकिन जब टेस्ट देते हैं ना तब गलतियां सामने आती है, और वह टेस्ट पहले ही दे दो ताकि आपका जो मेन एग्जाम है उसमें कहीं कोई कमी नहीं रहे। तो खूब सारे मॉक टेस्ट दोगे, प्रैक्टिस करोगे, रिवीजन करोगे तो बहुत ही शानदार आपका एग्जाम रहने वाला है। फिर प्रॉपर गाइडेंस, प्रॉपर गाइडेंस का मतलब क्या है? अलग-अलग जगह मत भटको, सही रास्ते पर चलो, सही समय पर सही चुनाव, और फिर आप आगे समर्पण के साथ, तपस्या के साथ बढ़ते जाओ तो मंजिल आसानी से मिलेगी। उत्कर्ष के जितने भी गुरुजन हैं वो बहुत ही शानदार तरीके से आपको पढ़ाते हैं। तो अगर आप उत्कर्ष ऐप के माध्यम से पढ़ेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई और गाइडेंस की आवश्यकता पड़ेगी, बहुत ही अच्छी तरीके से तैयारी हो जाएगी। अच्छे से रिवाइज जरूर करते रहो। शॉर्ट नोट्स, जो टॉपिक टफ लगता है उसका शॉर्ट में नोट्स बना लो कि भाई ये ये चीज है जो मैं बार बार भूल रहा हूँ, भूल रही हूँ, तो वो आप अपने लिख करके टेबल पर रख देंगे। कुछ डेट्स हो सकती है, कुछ नाम हो सकते हैं, कुछ मीनिंग हो सकते हैं, तो आपकी तैयारी जो है बहुत ही शानदार हो जाएगी। यह सब रणनीति अपनाते हुए, टाइम को ध्यान रखते हुए, पूरा मैनेज करते हुए अगर आप पढ़ेंगे, लगातार रिवीजन करते रहेंगे, एनसीईआरटी ही सबसे मूल मंत्र है, एनसीईआरटी बेस है इसका। अगर आप एनसीईआरटी को चार से पांच बार रिवाइज कर लेते हो तो बिल्कुल आराम से सीयूईटी एग्जाम जो है वह आप पूरे में से पूरे नंबर ला सकते हो और अच्छी तैयारी करके अपनी मनपसंद यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जाने का जो सपना है उसको पूरा कर सकते हो। Thank you very much.